Hello everyone, welcome to vipshu academy. आज जो टॉपिक मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ वो है art integrated project file का ही है, Sikkim pollution free state. Sikkim को एक पॉल्यूशन फ्री स्टेट बनाने की मुहिम चलाई जा रही है सिक्किम के राज्य में, तो काफ़ी हद तक जो है वहाँ का स्टेट पॉल्यूशन फ्री हो चुका है, अभी थोड़ा और होना बाकी है। और जिस प्रकार से वहाँ की सरकार काम कर रही है और वहाँ के लोग अपना योगदान दे रहे हैं सरकार के साथ में, तो जल्द ही सिक्किम एक पॉल्यूशन फ्री स्टेट भी बन सकता है। तो उसी के मद्देनज़र जो ये फ़ाइल बनाई जा रही है कि सरकार ने क्या कदम उठाए और, और वहाँ के, वहाँ की जो जनसंख्या, वहाँ उन्होंने किस तरह से सरकार का योगदान करा है, उस उठाए हुए कदम का क्या रिज़ल्ट रहा है, ठीक है, उन सब चीज़ों को ही इस फाइल में समावेश किया गया है, उन सबको कंबाइन करके ये फ़ाइल बनाई गई है। तो आई होप कि आप लोगों को ये फ़ाइल अच्छी लगेगी। तो चलिए अपनी फ़ाइल की तरफ। ये आपका फर्स्ट पेज है जो आप लोगों को बनाना है, लिखना है art integrated project file Sikkim pollution free state. Class अपनी नाइन्थ है तो नाइन्थ, टेंथ है तो टेंथ, इलेवंथ है तो इलेवंथ एंड ट्वेल्थ है तो ट्वेल्थ। अगर आप लोगों को सिक्किम से रिलेटेड कुछ पिक्चर्स अगर मिल जाती हैं नेट से या स्टेशनरी शॉप से, तो यहाँ पर पेस्ट कर देना, तो ये पेज आपका और सुंदर लगेगा। तो ये था आप लोगों का फर्स्ट पेज। तो चलिए अपने सेकेंड पेज की तरफ चलते हैं। तो बेटा ये आप लोगों का सेकंड पेज है, ये आप लोगों का सेकंड पेज रहेगा, ठीक है। यहाँ पे सर्टिफिकेट लिखना है बड़ा बड़ा, फिर लिखना है it is to certified that the project based on art integrated learning Sikkim plastic pollution free state is successfully completed by. यहाँ पे आप लोग अपना नाम लिखेंगे under the guidance of miss या मिस्टर, मतलब जो भी आपके सर या मैडम है उनका नाम लिखेंगे, as per guidelines issued by central board of secondary education C B S E, ठीक है। यहाँ पर टीचर्स का नाम लिखेंगे, यहाँ अपना स्टूडेंट नाम लिखेंगे, यहाँ रोल नंबर और यहाँ पर टीचर के सिग्नेचर करने के लिए आप लोग जगह छोड़ेंगे, ठीक है। तो ये आपका फर्स्ट पेज, ये सेकंड पेज था, फर्स्ट पेज में इंट्रोडक्शन दे चुकी हूँ। देन आपका ये इंडेक्स आएगा, इंडेक्स में आप लोगों को इस तरह से लिखना है, ये इंडेक्स बड़ा बड़ा लिखेंगे। Then Sikkim in a map of India, map of Sikkim, about Sikkim, government of Sikkim, environment friendly measure to reduce pollution, impact of government's initiatives, advantages of areca products, challenges जो सरकार ने फेस किए थे जब इस चीज़ को लागू किया गया था, और इस नियमों को लागू करने के बाद आ, क्या आउटकम रहा है, क्या रिजल्ट रहा है, वो सब, ठीक है। उसके बाद आपका पेज जो आता है ये है Sikkim in a map of India. आपको स्टेशनरी पर जाकर एक इंडिया का मैप खरीदना है और ये आपको लोकेट करना है सिक्किम। ये छोटा सा आपको दिखाई दे रहा होगा, ये येलो पार्ट, ये सिक्किम का है, ठीक है। उस है आपका नेक्स्ट पेज है मैप ऑफ सिक्किम। आपको फिर से स्टेशनरी जाना है और एक मैप लेकर आना है सिक्किम का, और उस पर आपको ये पूरा सिक्किम लोकेट करना है, यानी कि Sikkim, north Sikkim, west Sikkim, south Sikkim और ईस्ट सिक्किम। और सिक्किम की जो कैपिटल है, राजधानी है, वो है गंगटोक, और ये मंगम, ये है गेजिंग और ये है नामची, जो कि हम पहले भी कर चुके हैं। तो ये सब आपको लोकेट करना है, ये इंपॉर्टेंट इसके चार शहर हैं और गंगटोक इसकी कैपिटल यानी कि राजधानी है, ठीक है।
उसके बाद में ये जो है अबाउट सिक्किम, यानी कि जाहिर सी बात है हम सिक्किम की फ़ाइल बना रहे हैं तो थोड़ा बहुत तो सिक्किम के बारे में बताना पड़ेगा। तो ये सिक्किम के बारे में है, जो भी इसका थोड़ा बहुत इंट्रोडक्शन हमने दिया है, ठीक है। ये आपका इंट्रोडक्शन है, आप लोग इसको नोट कर लेना, ठीक है। नेक्स्ट पेज है ये गवर्नमेंट ऑफ सिक्किम, सिक्किम में किन की सरकार है, वहाँ के गवर्नर कौन है और चीफ मिनिस्टर कौन है, ठीक है। अगर ये इनकी पिक्चर्स भी आपको स्टेशनरी से बहुत इजीली अवेलेबल हो जाएंगी, वहाँ से आप लेकर आप पेस्ट कर सकते हैं और इनके नाम लिख सकते हैं, ठीक है बेटा। और आप लोगों को project file बनाने के लिए बेटा कलर शीट ही आप यूज़ करना, जैसे कि मैंने यूज़ की है, ठीक है। उसके बाद फिर आपका जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है environment friendly measure taken by Sikkim government. Sikkim government ने जो एनवायरनमेंट फ्रेंडली मेजर्स यानी कि जो कदम उठाए हैं वो कौन-कौन से हैं, ये देखिए। उन्होंने सबसे पहले सारा का सारा जो है जो वाटर बॉटल आती थी प्लास्टिक वो बैन कर दिया है। उसके बाद सेकंड जो उन्होंने लिखा है तो स्टाइ-, स्टायरोफोम, जो थर्माकोल की चीज़ें थी, कटोरियाँ हों चाहे जो शादी विवाह में जो इस्तेमाल की जाती थी, सब कुछ बैन कर दिया गया है और उस तरह से जो PLASTIC POLLUTION है वो उन्होंने कम करा है, ठीक है। उसके बाद फिर उन्होंने इसकी वजह से जो हुआ है, the state government took up these drastic initiatives on the ground the disposable products which were in vogue in both rural and urban areas. मतलब रूरल शहर और गांव इलाके में जो भी इन सब का इस्तेमाल हो रहा था वो बिल्कुल बिल्कुल ख़त्म कर दिया गया है। तो ये गवर्नमेंट ने कुछ कदम उठाए हैं PLASTIC POLLUTION FREE करने के लिए, ठीक है। उसके बाद है आपका impact, impact of government initiative, मतलब जो गवर्नमेंट ने कदम उठाए हैं उनका क्या इम्पैक्ट रहा है, क्या असर रहा है, वो ये है। उनका असर क्या रहा, with massive awareness drives and penalties, जो भी पेनल्टीज सरकार ने लगाई थी इनको प्लास्टिक को यूज़ करने के लिए और जो भी कदम उठाए गए हैं उनसे क्या हुआ, this ban has been impactful, मतलब बहुत असरदार हुआ है। और वहाँ के लोगों ने ये देखो पेपर से और लीफ से और बैग से, बैग, बैगास से, बैगास बेटा होता है जो जैसे गन्ना हम रस निकालने के बाद जो कूड़ा कचरा बच जाता है, जो छिलके बच जाते हैं, उनको हम बैगास कहते हैं। उनका भी यूज़ होता है कटोरियाँ और प्लास्टिक और बॉटल, सॉरी कटोरियाँ, प्लेट्स और बॉटल्स वगैरह बनाने में उनका भी यूज़ किया जा सकता है, ठीक है। और जो है एरेकानट जो है वो भी यूज़ किया जाता है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो कि सरकार ने जो करा तो उसके बाद क्या असर हुआ, वो सब चीज़ें ये हैं, ठीक है। आपको टॉपिक डालना है इम्पैक्ट ऑफ गवर्नमेंट इनिशिएटिव्स और उसके बाद ये आपको लिखना है। आई होप कि आपको दिखाई दे रहा होगा। तो ये आपको लिखना है अपनी फाइल में, ठीक है। उसके बाद जो नेक्स्ट पेज है वो ये है कि इन सब कदम को उठाने से पहले, इन सब चीज़ों को बैन करने से पहले क्या चीज़ें इस्तेमाल होती थी और अब क्या चीज़ें इस्तेमाल होने लगी। देखो पहले हम प्लास्टिक की बॉटल्स यूज़ करते थे सिक्किम में, हम भी करते हैं ऑब्वियसली, तो और वहाँ पे थर्माकोल के प्लेट्स यूज़ करते थे और थर्माकोल के ग्लास यूज़ करते थे, थर्माकोल की कटोरियाँ यूज़ की जाती थी। अब ये सब चीज़ें ख़त्म हो चुकी हैं, अब आ गई है इनके जगह पर ये सब चीज़ें। देखो वाटर बॉटल कैसी है, ये है एरिका पाम लीफ से बनी हुई बॉटल्स, ये है एरिका पाम लीफ से बने हुए ये बर्तन, प्लेट्स, और ये है कटोरियाँ और ये है ग्लास, ठीक है। अब इन सब की जगह ले ली है इन सबने, ये सब जो है नेचुरल जो है नेचर फ्रेंडली चीज़ें हैं, प्रोडक्ट्स हैं, ठीक है। ये बहुत अच्छी चीज़ें हैं, इसको यूज़ करने के बाद जो हम फेंक देते हैं तो उससे भी हम इसको आगे हम पढ़ेंगे मैन्युफैक्चरिंग के बाद जो चीज़ें होती हैं उसका क्या होता है। जब ये टूट फूट जाती हैं चीज़ें, जब तक इस्तेमाल कर सकते हैं इस्तेमाल कीजिए, जब टूट फूट जाती है तो भी इस, ये एनवायरनमेंट को कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाता है। इसको बारीक सा पीस कर करके इसका फोल्डर बना लेते हैं, जो जानवर जो भूसा जो खाते हैं ना, भूस जिसे कहते हैं भूस हिंदी में, तो वो भूस बना लेते हैं जो कि जान, जानवरों के यूज़ होता है, क्योंकि ये पत्तों से ही तो बना होता है एक तरह का, ठीक है, सूखे हुए पत्तों का ही तो बना हुआ होता है, तो और इसको खाद की तरह भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो उसके बाद जो है आपका ये देखो, ये भी है कि जो पहले वहाँ पर प्लास्टिक्स यूज़ करते थे, हम भी करते हैं, इस तरह से सब्जियाँ लाते हैं, जो कि गलत बात है, हमें ये सब नहीं यूज़ करनी चाहिए। और कपड़े वगैरह जो या गिफ्ट के लिए जो हम यूज़ करते थे वो इस तरह की पॉलीथीन यूज़ करते थे, लेकिन अब सिक्किम में इन सब चीज़ों की जगह आ गया है ये। अब जो सब्जी वाले जो होते हैं ना, जो सब्जी बेचते हैं, वो इस तरह के पत्ते में सब्जी को लपेट कर बांध कर देते हैं कस्टमर को, ठीक है। जो भी ख़रीदने जाता है सब्जी वगैरह, वहाँ पे पॉलीथीन की जगह अब ये पत्ते इस्तेमाल होते हैं। और इन पॉलीथीन की जगह ले लिए इन पेपर बैग्स ने, ये बैग्स भी आपके एरिका पाम लीफ से ही बने हुए होते हैं, ठीक है। देखो कितना अच्छा किया है वहाँ की सिक्किम की सरकार ने, और सबसे बड़ी बात कि वहाँ के लोगों ने इन सब चीज़ों को सख्ती से पालन किया है, ठीक है। तो वहाँ का यानी कि योगदान, वहाँ की जो जनता है वहाँ का योगदान भी पूरा पूरा रहा है सरकार के साथ में। तो इन सब चीज़ों की बेटा आप लोग पिक्चर्स बना सकते हैं तो बना लीजिए, यहाँ पे वीडियो पॉज करके, सिंपल है, नहीं तो आप लोग नेट से इनकी पिक्चर्स निकाल सकते हैं या फिर आप स्टेशनरी शॉप से भी लेकर आ सकते हैं, ठीक है, अवेलेबल हो जाएंगे, नहीं तो आप नेट से निकाल लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद जो नेक्स्ट पेज है आप लोगों का वो है एरिका पाम, एरिका प्लांट्स कैसे दिखते हैं, उनके पत्ते कैसे होते हैं और उनके फल कैसे होते हैं, जिनसे हमने ये सारे प्रोडक्ट्स बनाए हैं। देखो एरिका प्लांट कुछ इस तरह का दिखता है और उसके फल ऐसे होते हैं, और उसके फल अंदर से अगर देखो तो इस तरह से होते हैं, अगर और पास से दिखाया जाए काट के तो ऐसे होते हैं, और उसके लीफ जो होते हैं ये इस तरह से होते हैं, ठीक है। और ये देखो इन्होंने बांध के यहाँ रखी हुई है किसी के लिए, जो छोटा सा ना ये बांध के कुछ रखा हुआ है जिसमें उसने पैक कर दिया है देने के लिए कस्टमर को, इस तरह से पैकिंग चलती है वहाँ सिक्किम में। नेक्स्ट है आप लोगों का ये देखो मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस की जो एरिका पाम लीफ से जो चीज़ें बनाई जाती हैं, कटोरी, ग्लास, प्लेट्स किस तरह से बनाई जाती है, वो इसका साइकिल है। मैं आपको समझा देती हूँ थोड़ा सा इसको जूम करके। सबसे पहले तो ये देखो ये लोग क्या करते हैं, जो एरिका पाम से जो लीफ गिर जाते हैं वो लोग ज़बरदस्ती उसको काटते नहीं हैं, एरिका पाम को, पेड़ों को नहीं काटते, ना उनके पत्तों को झाड़ते हैं, जो कुदरती तौर पे सूख के जो झड़ जाते हैं उन पत्तों को इकट्ठा करते हैं, ठीक है। और उसके बाद कलेक्शन उन उन सब पत्तों को इस गाड़ी में कलेक्ट करके ले जाते हैं, उनको फिर धोते हैं, अच्छे पानी के साथ में, साफ़ पानी के साथ में। उसके बाद यहाँ पर ये लोग क्या करते हैं, उसको सुखाते हैं, हीट प्रेस मतलब हीटिंग करके उसको सुखाते हैं। उसके बाद उसको प्रेसिंग से, प्रेसिंग मशीन से प्रेस करते हैं, जो भी शेप देनी होती है कटोरी की, ग्लास की या फिर प्लेट की, उससे उसकी शेप दी जाती है। और उसके बाद इसके जो जो कॉर्नर्स होते हैं, जो वो कॉर्न जो उसके किनारे होते हैं उसकी घिसाई की जाती है ताकि वो तीखा ना बने, है ना, वरना हम इस्तेमाल करेंगे तो हमारे हाथ वाथ कट सकते हैं। तो उसके किनारों को घिसाई करके उसको जो है उसके किनारा जो तेज पना होता है उसके किनारों में उसको कम कर दिया जाता है, घटा दिया जाता है, ख़त्म कर दिया जाता है। और उसको थोड़ा सा जो जैसे हम लोग किचन में जो रसोई में जो हम लगाते हैं शेल्फ पर, उसे किनारों को घस घिस देते हैं ना, ताकि राउंड, थोड़ा राउंड शेप में ले आते हैं ताकि वो हमें उससे हमें नुकसान ना पहुँचे। ठीक इसी तरह से वो भी जब ये सब बन जाते हैं उसके किनारों को घिसाई की जाती है, उनके किनारों की ट्रिमिंग की जाती है। उसके बाद हम जब ये बर्तन बन जाते हैं उसको हम फिर से क्लीन करते हैं, धोते हैं, क्योंकि जब हम क्लीन उसको करेंगे, ट्रिम करेंगे तो फिर से कुछ झड़ेगा, है ना, उसमें से आ, कुछ जो वुड के या लीफ के वो झड़ेंगे तो उसको धोते हैं, फिर उसको स्टेरिलाइज़ किया जाता है, यानी कि उसको जो है किसी भी उसको जो है बॉय अच्छे अच्छे से कुछ डिग्रीज तक उसको पानी में बॉईल करके उसको स्टेरिलाइज़ किया जाता है। उसके बाद फिर उसकी पैकिंग होती है, इन बर्तनों की पैकिंग होती है। और उसके बाद ये आते हैं हमारे यहाँ पर टेबल पर, जिसमें हम खाते हैं, हमारे घर में पहुंच जाती है पैकिंग, है ना, हम खाते हैं, खाना खाने के लिए इनका इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद जब ये टूट फूट जाते हैं तो हम इसको डिस्पोजल कर देते हैं, मतलब इसको फेंक देते हैं। और फिर सरकार क्या करती है, जो फेंकी हुई चीज़ है उसको दोबारा लेकर आती है अपने इंडस्ट्रीज़ में, और वहाँ पर क्या करती है, इसको घिस करके इससे जो इससे कंपोस्ट बनाती है, खाद बनाती है, और कुछ जो बच जाता है तो उसका भूस बनाती है जानवरों के लिए, यानी कि फॉडर बनाती है, ठीक है। उसके बाद ये इनके जो है जड़ों में डाला जाता है, वो वापस से फिर प्रकृति में आ जाता है। तो ये पूरा साइकिल है, देखो कितना अच्छा ये प्रोसेस है इसका, बिल्कुल कोई हमारे एनवायरनमेंट को इससे कोई भी हानि नहीं है, किसी तरह की कोई हानि नहीं है इससे, है ना। तो आप लोग इस तरह से इसकी फिगर बना लेंगे, ये डायग्राम पूरा बना लेंगे, आपको नज़र आ रहा होगा। वैसे आप लोग नेट पे सर्च करेंगे आपको आराम से मिल जाएगा। वैसे मैं आपको जूम करके दिखा देती हूँ एक बार, देखो पहले आप लोग इतना बना लेंगे, ठीक है। ये आप लोग अगर आप लोग इसकी ये डायग्राम बना सकिए तो बहुत अच्छी बात है। यहाँ लिखा है naturally fallen leaf collection and logistics, फिर क्लीनिंग विद फ्रेश वाटर, उसके बाद आपका ये है heat press and plate forming, उसके बाद है एज ट्रिमिंग, उसके बाद है आपका क्लीनिंग एंड स्टेरिलाइजेशन, ठीक है। उसके बाद है आपका ये पैकेज पैकिंग, ये है आपका पैकिंग। देन उसके बाद है आपका डिनर वेयर, मतलब ये टेबल बनी हुई है उसके ऊपर कटोरियाँ रखी हुई हैं, ठीक है। देन उसके बाद है डिस्पोजेबल या कंपोजिशन, डस्टबिन बना हुआ है, इसमें दिखा रहे हैं कि हमने डिस्पोज ऑफ कर दिया, मतलब इसको फेंक दिया यहाँ पर इस्तेमाल करने के बाद, ठीक है। उसके बाद में ये देखो, ये natural back to nature as manure, मतलब कि ये प्रकृति में दोबारा खाद के रूप में चला गया और यहाँ से फिर दोबारा से ये एक, अ, उसको पेड़, अ, फिर पनप गया उसी से, मतलब जब हमने खाद दी तो उसी खाद का इस्तेमाल करके एक नया पेड़ बन गया। ठीक है, तो ये इसका प्रोसेस है। आई होप आपको समझ आ गया होगा। और जो भी मैंने आपको प्रोसेस समझाया है वही प्रोसेस यहाँ पर इंग्लिश में लिखा हुआ है, आप लोग इसे उतार लेंगे। ठीक है, ये है इसका प्रोसेस। ठीक है, ये इसका प्रोसेस है, आप लोग लिख लेंगे अपने, अ, ये साइकिल बनाकर इसको डिस्क्राइब कर देंगे इस प्रोसेस को। एक मैं पढ़ देती हूँ। Areca leaf plates are perfect alternate to plastics, polymer based products and also paper based products about which the entire world is concerned about. A 100% natural mechanism is followed for manufacturing these plates. The fallen areca leaf is collected from farms. The sheath of areca leaf cleaned and soaked in water for approximately 15 minutes and shade dried for thir-, 30 minutes. They are then compressed to different shapes using correspondingly shaped machines as per the customer requirement. ठीक है, तो आप लोग ये लिख लेंगे। नेक्स्ट पेज जो आपका है, जो भी मैंने ऊपर पढ़ा है, यहाँ पर आप लोगों को ये शॉर्ट में बता दिया कि मतलब क्या प्रोसेस होता है इसका। ठीक है, ये शॉर्ट में था, तो इसी का ही डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन यहाँ पर है कि पहले क्या होता है, कलेक्टिंग रॉ मटेरियल्स, तो उसके बारे में लिख दिया। फिर ड्राइंग द एरेका, वो जो स्टेप्स ऊपर थे वही स्टेप्स यहाँ पर है। देखो डिटेल प्रोसेस है, पहले ये हेडिंग है उसके बारे में, फिर ये हेडिंग है, फिर इसके बारे में, फिर ये हेडिंग है, फिर इसके बारे में। तो मैं आपको जूम करके दिखा देती हूँ। देखो कलेक्टिंग रॉ मैटर, ठीक है, raw material, collecting raw material, ठीक है। मैं थोड़ा इसको यहाँ पे थोड़ा स्लो कर देती हूँ, आपको दिखाई दे जाए। In recent years the areca sheaths have gained significant importance and have obtained commercial value. Farmers collect the sheaths, separate the sheath from the leaf and send it to the areca leaf merchant. ठीक है, मर्चेंट मतलब व्यापारी। उसके बाद है ड्राइंग द एरेका शीथ, उसके बाद उसके बाद ये सब चीज़ें लिख लेंगे हेडिंग डाल के, और ये है सारा। ठीक है, आप वीडियो पॉज करके उतार लेना बेटा। उसके बाद है ये क्लीनिंग द एरेका शीथ, ठीक है, ये है आपका। In the factory workers will soak the areca sheaths in the fresh water for 20 minutes. Using a soft brush they gain they then gently scrub the sheet to remove dust and the sand particles. The next step is to drain the water in the sheath. After draining the water, the sheath is pressed in the areca leaf plate making machine. ठीक है, ये है आपका। तो यहाँ पे ये दिखाया हुआ है कि एरेका की जो शीट्स होती है वो इस तरह से दिखाई देती है, ये है, ठीक है, ऐसी होती है ये। और यहाँ पे लिखा हुआ है draining the water in the area sheet after soaking and cleaning, मतलब जब हमने इसको धो दिया और इसको जो है उसने, अ, पानी में भिगो दिया, धो दिया, उसके बाद इसको ड्रेन कर रहे हैं, मतलब इसको इस तरह से रख दिया है।
कि इसमें जितना पानी आ गया था सारा का सारा ड्रेन आउट हो जाए, यानी कि निकल जाए, सूख जाए। इसको सुखाने के लिए यहाँ रखा हुआ है, ठीक है। ये इसके तीन स्टेप थे। उसके बाद देखो ये मशीन का थोड़ा इंट्रोडक्शन दिया है कि किस तरह से जब सूख जाते तो इस तरह की मशीन में इसको लगाया जाता है ताकि वो शेप ले ले अपनी प्लेट की, कटोरी की, जैसे भी शेप आप देना चाहते हो। About the areca leaf plate making machine, ठीक है। तो इस मशीन के बारे में यहाँ पर लिखा हुआ है, मैं थोड़ा स्लोली इसको दिखाऊंगी, आप लोग नोट कर लेना। ये देखो, ठीक है, आप लोग वीडियो पॉज कर करके इसे उतार लेना बेटा, ठीक है। उसके बाद ये देखो सेकंड पैराग्राफ, अगर आप लोग इसकी जो मशीन की पिक्चर है वो बना सको तो ठीक है, बना देना, नहीं तो ये भी स्टेशनरी शॉप पर अवेलेबल हो जाएगी तो वहाँ से ले लेना, या फिर आप नेट से इसे निकाल सकते हो, ठीक है। उसके बाद में जो है आपका इससे प्रेसिंग होती है, इस मशीन को यूज़ करते हैं प्रेसिंग द प्लेट, यानी कि प्लेट को प्रेस करने के लिए, शेप्स देने के लिए। तो यहाँ पर ये है, इस तरह से देखो ये महिला किस तरह से इसका बना रही है, प्लेट बना रही है, तो वो दिखाया गया है फैक्ट्री में किस तरह से इसका बनाया जाता है। तो इसको ही मैं थोड़ा सा दिखा देती हूँ जूम करके। Pressing the plate, we then place the areca sheath between the hot pressing heads and tightly press them against each other, and thus the sheets get the shape of the plate. The pressing head also contains cutting blades in the edges sheath. Remember that no chemical or any synthetic adhesives are used in the areca plates manufacturing process. The contents of the plates are as it is what they were in the areca sheath. The plate does not release any of its constituents to the food, whether hot or cold. ठीक है, इसमें पूरे में ये कहा गया था कि जब हम इसको बनाते हैं तो कोई कटिंग जो है वो भी ऑटोमेटिकली मशीन से ही होती है, और उसके बाद इसमें हम कोई एडहेसिव यूज़ नहीं करते कि उसे किनारे चिपकाने के लिए या किसी भी चीज़ का कोई केमिकल इसमें बिल्कुल इस्तेमाल नहीं किया जाता है। और चाहे आप इसमें ठंडा खाना खाएं चाहे गर्म खाना खाएं, तो वो खाने के अंदर कोई भी पार्टिकल अपना कोई भी कुछ भी इसमें अपना कुछ भी अंश खाने के अंदर नहीं छोड़ता है, मतलब ये बिल्कुल सेफ टू यूज़ है, मतलब बिल्कुल सुरक्षित है, इसे इस्तेमाल आप कर सकते हैं, ठीक है। तो ये वाला देखो इसने यहाँ पे लिखा हुआ है pressing the plate in the areca leaf plate making the machine, ठीक है। तो ये आप लोग इस तरह से लिख सकते हैं, क्लियर। उसके बाद फिर आपका है ये वाला पेज, वेस्ट शीट, मतलब जब आपने कट उस इसमें से देखो आपने काट दी, हर एक शेप निकाल ली कटोरी की, ग्लास की कटोरियों की, उस तरह से ये जो आपका कचरा बच गया इसका क्या होता है, इस वेस्ट शीट का क्या होता है बेटा, इसको हम मशीन में डालते हैं, इसका छोटे छोटे बारीक सा इसमें से वो बना, बन, इसका पाउडर बना दिया जाता है। उस पाउडर को हम खाद के रूप में भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर जानवरों को चारे के रूप में भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। तो उसके बाद देखो ये क्या करते हैं, जब ये चीज़ें बन जाती है इसको स्टेरिलाइज करता है और उसकी ये पैकिंग कर रहा है, ठीक है। ये देखो Grading the areca leaf plates, ये क्या कर रहा है, ग्रेड कर रहा है, ठीक है। इसको जब ये ग्रेड करता है मतलब इस तरह से एक दूसरे के अंदर फिट कर रहा है, देखो इस तरह से ना पाइल बना रहा है, पाइल मतलब ढेर जो होता है ना, ढेर बनाता है पैकिंग के लिए, तो इस तरह से इसका की जाती है। तो इसमें जो है ये प्रोसेस इसका पूरा का पूरा डिस्क्राइब किया गया है, ठीक है। अगर आप लोग चाहो तो इसको लिख देना, वरना सिर्फ ये ग्रेडिंग का लिख के ये हेडिंग डालकर, ये हेडिंग डाल के थोड़ा बहुत इसके दो पैराग्राफ लिख देना, इनफ होगा। तो नेक्स्ट है आपका, आपको दिखाई दे रहा होगा, अगर आप लोग निकालना लिखना चाहो तो आप लोग लिख भी सकते हैं, ठीक है। यहाँ से आप लोग लिख लेना। नेक्स्ट पेज जो आपको करना है, ये आपका प्रोसेस कंप्लीट हो गया। उसके बाद है आपका ये कि advantages of areca leaf plants, उसके एडवांटेजेस क्या है। हम उसने हमने प्लास्टिक को रिप्लेस कर दिया, थर्माकोल का रिप्लेस कर दिया, ठीक है, लेकिन उसका क्या कोई इस्तेमाल है, उसका कोई फ़ायदा है? तो वही एडवांटेजेस है। हाँ बिल्कुल, उसका बहुत ज़्यादा फ़ायदा है, वो उसके फ़ायदे यहाँ गिनाए गए हैं। एक तो ये इको फ्रेंडली है, बायोडिग्रेडेबल है और कंपोस्टेबल है, मतलब कि एनवायरनमेंट को कोई नुकसान नहीं पहुंचता, इसको दोबारा इस्तेमाल किया जा सकता है और इससे खाद बनाई जा सकती है लास्ट में जब वो यूजेबल नहीं होता। और उसके बाद है no chop down of trees, मतलब इसमें पेड़ों की कटाई की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो गिरे हुए पत्ते होते हैं, जो नेचुरली प्रकृति तौर पर जो पत्ते गिर जाते हैं, हम उन्हीं का ही इस्तेमाल करते हैं इन सब प्रोडक्ट्स को बनाने के लिए है, ठीक है। कोई केमिकल यूज़ नहीं होता, कोई ब्लीचिंग यूज़ नहीं होता, कोई पॉलीथाइलिन इसमें यूज़ नहीं होता इसकी कोटिंग के लिए, मतलब इसको चमकाने के लिए किसी तरह का कोई भी केमिकल यूज़ नहीं किया जाता है, ठीक है। बहुत लाइट वेट होता है, बहुत हल्का होता है ये, और ये नॉन क्रशेबल होता है, मतलब ऐसा नहीं कि ये जो है गिरते ही टूट जाएगा, ऐसा भी नहीं होता ये। और इसको हम माइक्रोवेव में भी यूज़ कर सकते हैं, रेफ्रिजरेटर में भी रख सकते हैं। और इसमें जो है चार घंटे से चार घंटे तक इसमें हम पानी रख सकते हैं, इसमें कोई लीकेज नहीं होगी, ठीक है। और ये जो है गर्म खाने के लिए, ठंडे खाने के लिए, दोनों के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, ठीक है। और ये है some more initiatives taken by the government. इसके अलावा गवर्नमेंट ने और क्या इनिशिएटिव लिया कि चलो बागस से और जो आपके एरेका पाम लीव से उनसे प्रोडक्ट्स बना लिया, उसके अलावा कुछ और गवर्नमेंट ने किया, वो ये क्या है, ये देखो गवर्नमेंट वहाँ की ने और भी बहुत अच्छे कदम उठाए हैं। देखो Sikkim is a state with many first when it comes to green policies, ठीक है। सिक्किम जो था सबसे पहले ग्रीन पॉलिसीज़ लेकर आया था। It is the first Indian state to aim to fully organic, ये सबसे पहला राज्य था जिसने पूरी तरह से ऑर्गेनिक को अपनाया। और जो है Which means all the food produced in Sikkim should soon be free of pesticide. अब बहुत जल्दी ही जितने भी जो वहाँ पर फूड उगाए जाते हैं वो सारे पेस्टिसाइड्स फ्री होने वाले हैं। तो उसने और क्या कदम उठाया, ये देखो, urinating in public can cost rupees five hundred. उन्होंने बिल्कुल ऐलान कर रखा है वहाँ की सरकार ने कि अगर आप खुले में शौच आदि करते हैं तो पाँच सौ रुपये जुर्माना होगा। ठीक है, वहाँ पर ये टॉयलेट्स वगैरह अपने घर में बनाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, सख्ती से ये पालन करवाया जा रहा है गाँव के इलाकों में भी। This has resulted in success of program which was envisaged years before Swachh Bharat campaign. ठीक है, स्वच्छ भारत कैंपेन के अंदर जो बहुत आया था तो उसकी वजह से ये उस वो सक्सेस हो पाया था, क्योंकि वहाँ की सिक्किम की जो गवर्नमेंट थी वो इन सब चीज़ों के पहले से ही काम कर रही थी। ठीक है, वहाँ पर देखो फायर क्रैकर्स को भी बैन किया गया, यानी कि पटाखे वगैरह जलाना भी 2014 में बिल्कुल बैन कर दिया गया था, जिससे कि नॉइज़ और एयर पोल्यूशन होता था। ठीक है, देखो कितने कदम उठाए हैं वहाँ की सरकार ने। और देखो, और देखो क्या हुआ, from the thirty seven GST council meeting, जो थर्टी सेवन जीएसटी मीटिंग हुई थी गोवा में, वहाँ पर कहा गया था कि जो भी आ, आ, जो भी कप्स प्लेट्स जो भी इससे बनी जाएगी उसके ऊपर जीएसटी नील लगेगा, यानी कि कोई जीएसटी नहीं लगेगी इन प्रोडक्ट्स की ख़रीदारी पर, बिकाई पर कोई भी जीएसटी नहीं लगेगी। ठीक है, तो ये सब चीज़ें हैं जो वहाँ की सरकार ने कुछ उठाई गए हैं कदम। उसके बाद है where is the areca palm tree grown. अब ये कहाँ कहाँ पर उगता है वो सारा इसमें डिटेल्स है, आप लोग लिखना चाहो तो लिख सकते हो। तो ये है, ये तो है कंट्रीज़ जहाँ पर एरेका पाम ट्री ग्रो होता है। ठीक है, आप इसका लिख सकते हो। और इंडिया के लिए आपका ये बेटा पेज जो है रिपीट हो गया है, यही सेम पेज है। ठीक है, ये रिपीट हो गया है। और इंडिया में कहाँ कहाँ है आप ये लिख सकते हो। जो भी ये ग्रीन ब्लू येलो से शेडेड पार्ट्स हैं, यहाँ पर सब जगह पर एरेका पाम की जो है खेती हो, होती है, यहाँ पर इनको उगाया जाता है। आप इंडिया का मैप लाकर इस तरह से इसको शो कर सकते हो कि कहाँ कहाँ इंडिया में एरेका पाम ट्री उगाया जाता है। ठीक है, ये आपका पेज है। ये देखो, मैं इस साइड के पहले एरियाज दिखा देती हूँ। ये वाला आपका महाराष्ट्र, गोवा, पांडुचेरी एंड केरला है। उसके बाद यहाँ पर तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और कर्नाटका। फिर यहाँ पर है आपका वेस्ट बंगाल, यहाँ मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा, नागालैंड और असम। और ये वाला छोटा सा ये अंडमान एंड निकोबार आइलैंड। तो यहाँ सभी पर एरिका पाम ट्री जो है उगाया जाता है। तो ये वाला पेज हो गया आपका। उसके बाद है चैलेंजेस। जब सरकार ने ये सारी चीज़ें लागू की तो क्या क्या चैलेंजेस उनको फेस करने पड़े, वो है यहाँ पर सारी डिटेल्स, आप लोग यहाँ पर लिख देना। ठीक है, इसे सब ये सारा उतार लेना और हेडिंग दे देना। ये देखो challenges faced by the government, और मैं इसको जूम करके दिखा देती हूँ, आप लोग ये उतार लेना, ठीक है। उसके बाद है नेक्स्ट आपका आउटकम्स। आउटकम्स बहुत इंपॉर्टेंट पेज है, मतलब कि चलो ठीक नियम बना दिए हमने, उनको लागू भी कर दिया, तो उसका रिजल्ट क्या आया, क्या उस उसका कोई फ़ायदा हुआ? तो हाँ जी, बहुत अच्छा फ़ायदा हुआ है। वहाँ पर जो है देखो, देखो वो जो है वहाँ पे पॉल्यूशन बिल्कुल कम हो चुका है और around 66% of shops in Sikkim use paper bags or newspaper and around 34% use plastic bags which includes non-woven bags. ठीक है, वहाँ पर 66% जो शॉप्स है वो इन सब चीज़ों को यूज़ करने लग गई है। Through penalty state level policies and a mass awareness programme, this tiny state is well on its way to becoming free of the scourge of plastic pollution. यानी कि अभी ये जो है सिक्किम प्लास्टिक फ्री नहीं हुआ है, लेकिन जिस तरीके से ये सारी चीज़ें वहाँ पर इस्तेमाल की जा रही हैं तो ये जल्द ही प्लास्टिक फ्री होने के इसके पूरे पूरे चांसेस है, क्योंकि 66% लोग इसको यूज़ करने लग गए। थोड़ा बहुत जो वहाँ पेनल्टीज़ वगैरह लगाई जा रही है सरकार की तरफ से, उनसे उम्मीद है कि ये बहुत जल्द प्लास्टिक फ्री स्टेट बन जाएगा। ठीक है, तो उसके बाद जो लास्ट है ये वाला है कि हम क्या कंट्रीब्यूट कर सकते हैं इस सोसाइटी में अपनी तरफ से। तो इसमें ये है कि से नो टू प्लास्टिक बैग्स हम भी कर सकते हैं कि हमें प्लास्टिक बैग्स को बिल्कुल नो कहना है, स्टॉप पॉल्यूशन, और हमें जो है प्रदूषण फैलाने फैलाने से अपने आप को रोकना है। और ये स्लोगन लिखा हुआ है say no to plastic bag, stop pollution when you have a solution. अगर आपके पास एक रास्ता है प्लास्टिक बैग्स को की बजाय कुछ और यूज़ करने का, कुछ जो एनवायरनमेंट फ्रेंडली हो, तो उसे यूज़ कीजिए। तो यहाँ पर ये बताया गया है कि प्लास्टिक बैग्स एक सेकंड में बनता है, लेकिन 20 मिनट हम उसको यूज़ करते हैं और साढ़े चार साल से ज़्यादा ये हमारे धरती को पॉल्यूशन देकर जाता है। ठीक है, तो ये हमें हमेशा इस चीज़ के ऊपर काम करना चाहिए, ट्रिपल आर के ऊपर, यानी कि रीयूज़, रिड्यूस एंड रिसाइकिल। यानी कि अगर कोई चीज़ हम यूज़ कर रहे हैं, अगर हम उसको दोबारा यूज़ कर सकते हैं तो हमें दोबारा उसको ज़रूर डेफिनेटली यूज़ करना चाहिए। ऐसा नहीं कि एक बार हमने यूज़ करा और फेंक दिया। ठीक है, उसके बाद रिड्यूस, अगर हम प्लास्टिक की पहले तो पहले तो बात यह है कि अगर हम प्लास्टिक की चीज़ें यूज़ कर रहे हैं तो उसको एक बार यूज़ करके ना फेंकें, उसको दोबारा यूज़ करें। ठीक है, वैसे तो हमें करनी ही नहीं चाहिए, प्लास्टिक की चीज़ें हमें यूज़ करनी ही नहीं चाहिए। अगर हम कोई यूज़ कर रहे हैं चीज़ ऐसे तो उसको हमें रीयूज़ करें किसी भी तरह से, इतनी जल्दी से उसको प्रकृति में ना फेंकें, नहीं तो उससे एनवायरनमेंट होगा। जैसे कि अगर आप लोग प्लास्टिक की बॉटल यूज़ कर रहे हैं तो उसको गमले की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं, उसमें पौधे उगाए जा सकते हैं, बालकनी में सजा सकते हैं। आप तो बहुत सारे यूट्यूब पर दिखाए जाते हैं कैसे डेकोरेटिव चीज़ें हम बना सकते हैं बॉटल से, है ना, तो उन बॉटल्स का यूज़ कर सकते हैं।
उसके बाद रिड्यूस, यानी कि हमें बिल्कुल कम करना है, पहले तो हमें करना ही नहीं है, कर रहे हो लेकिन तो बहुत ज़्यादा रिड्यूस कर दो, यानी कि कम कर दो। और रिसाइकिल, उस चीज़ को हमें रिसाइकिल करना है, मतलब ऐसे प्रकृति में मत फेंको भाई, उसको यूज़ कर लो किसी और चीज़ में, रिसाइकिल कर लो उस चीज़ को। जैसे बॉटल्स जाती हैं तो उस बॉटल्स को रिसाइकिल कर लो, दोबारा से उसको क्रशिंग करके, मैन्युफैक्चरिंग करके दोबारा से कुछ और चीज़ बना लो, रिसाइकिल कर लो उसको, है ना। लेकिन ऐसे ही पृथ्वी पर नहीं फेंको, उसे दबाओ नहीं, उसको डस्टबिन में मत डालो, कुछ ना कुछ उसको, मतलब उसको प्रकृति में जाने ही मत दो। अगर वो गलत चीज़ है प्रकृति में मत जाने दो। तो इसी चीज़ पर ये काम करती है, रीयूज़, रिड्यूस एंड रिसाइकिल, ठीक है। तो चीज़ों को रिसाइकिल करो, यानी कि उसको किसी भी तरह से डी आई वाई बनाकर आप यूज़ कर सकते हो, कोई डेकोरेटिव आइटम बना सकते हो, उसको किसी भी तरह से इसको घर में यूज़ कर सकते हो, लेकिन वैसे खुले मैदान में उसे बिल्कुल नहीं फेंको। उससे एनवायरनमेंट में पॉल्यूशन होता है बहुत ज़्यादा, जो कि हम सब के लिए बहुत ज़्यादा हानिकारक है। तो ये थी आप लोगों की फ़ाइल। आई होप कि आप लोगों को ये फ़ाइल अच्छे से समझ आ गई होगी। तो फिर से मैं एक बार इस फाइल को स्टार्टिंग से ऊपर से नीचे तक दिखा देती हूँ, ठीक है। तो ये देखिए, यहाँ पे आपका ये सर्टिफिकेट है, फिर इंडेक्स है, फिर ये है Sikkim in a map of India, फिर मैप ऑफ सिक्किम है, अबाउट सिक्किम है, ठीक है, गवर्नमेंट ऑफ सिक्किम है, एनवायरनमेंट फ्रेंडली मेजर, फिर उसके बाद ये इम्पैक्ट ऑफ गवर्नमेंट इनिशिएटिव्स, फिर before and after, before and after, फिर एरिका प्लांट्स कैसा होता है, फ्रूट्स कैसे होते हैं, लीफ कैसे होते हैं, मैन्युफैक्चर कैसे होता है, डिटेल प्रोसेस है इसका। उसके बाद है आपका ये डिटेल प्रोसेस ही चल रहा है। उसके बाद है ये आपका एडवांटेजेस क्या हैं इसके और क्या कदम उठाए हैं, ठीक है। और यहाँ पर है आप लोगों का कहाँ कहाँ पाया जाता है ये प्लांट और चैलेंजेस क्या क्या सरकार ने फेस करे हैं, क्या उसका नतीजा आया है और हम क्या कर सकते हैं अपनी प्रकृति के लिए। तो आई होप कि आप लोगों को ये project file बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर समझ में आ गई हो तो don't forget to like, share, comment and subscribe to my channel और keep learning my dear learners. Thank you so much.